ये प्राचीन मंदिर भार्तिय सेना द्वारा बनाया गया ये वैशनु माता के नागदेवते गनेश माराज जी है वो बहरो बाबाजी है जे उनका दड़ है वैशनु माता एवं काली माता मंदिर पोनी के आज हम आपको दर्शन कराएंगे आईए गुफा के अंदर चलते हैं हम पर आप देख सकते हैं गुफा में किस तरीके से जाया जाता है लाइट आपके पास होनी चाहिए और यहां पर कुछ इस तरीके से गुफा में माता वैशनु देवी जी के दर्शन होते हैं यहां यह पांच पांडू है यह और यह पांच पांडू है तो वह वैशनु माता का यहां पर विराजमान है काली मईया जी ईदर रहती थी यह आर्मी रहती थी यह पौणी नाला में रहती थी तो उंकी गुम होगे पिस्टल पिस्टल गुम होगे तो तो फिर वो आए, साव आए, उन्होंने आके मत्था टेका, उन्होंने कहा कि अगर मातारा नहीं, अगर हमारा, हमारी जे पिस्टर अगर मिल गई, तो हम जे मंदिर बनाएंगे, तो इधर मत्था के केंगे। कितने लोग आते हैं यहां दर्शन करने के लिए आते हैं सुबा कभी दपैर को, शाम को, बैशनो माता के दर्शन करने के लिए आते हैं, तो चलो जोल्यां खाली आते हैं, मा उनकी जोल्यां बरती है, पोनी के प्रिथिचंद जी, डी आई जी, वो पोनी के रहने वाले हैं, इस बगत वो जम्मू में बिराजमान हैं तो उन्होंने मनता की थी कि महां मैं आपके इदर गुफा में चन्ने से दिक्कत हो रही है तो मैं सेड़ी बनवाऊंगा। डी आजी साब ने क्या किया कि एक मैदूर छीना थोड़ी दिया तो उसने खोदना शुरू कर दिया मैदूर ने जिस बद खोदना शुरू कर दिया तो मैदूर से एक दो एक सुतर दो सुतर भी नहीं वो खोदा गया वो पहाडी जहां से हम गे हैं तो फिर रात को क्या हुआ कि क्या करने लगा है, जे हमारे पाउं भी काटने लगा है. उन्होंने कहा माता मैंने वो गलती मेरे से गलती हो गई. मुझे नहीं जे मालूम था कि जे इदर मा के पाऊं हैं वो आप ही जान सकती हैं तो उन्होंने कहा मैंने सीड़ी मानी थी कि जे लोग जात्रा जो है आती है तो वो अराम से उपर चले जाए एस एस पी साव रियासी के भो भी आए थे सभी ने दर्शन किया असे शिवखोडी की जात्रा जाती है मैं सबसे जे निवेदन करूँगा और हमारे एस एस पी साव डी एस पी साव और डी सी साव से जे अपील करता हूँ कि चलो जे भी जादा से जादा जात्रू आना शुरू हो जाए यहां पर जो है आप देख सकते हैं वैशनो माता एवं काली माता मंदिर पूनी अध्यक्ष पंडित अजीत राम सुदन जी यहां पर साफ अक्षरों में लिखा हुआ है यह प्राचीन मंदिर भारतिय सेना द राप्त हुआ था और इसके अलावा माता की गुफा में लोहे की पोड़ी जो वह डियाए जी प्रित्वी राज जी द्वारा लगाई गई है और इस यहां पर जो मूर्थी स्थापना है वह साल 1994 में हुई थी और इसके संथापना करता जो है वह अजीत कुमार जी थे तो यह है वह अजीत कुमार जी और हम आपको आज हमने आप कोशिश की एक छोटी सी के हमें भी नहीं पता था और शायद ही रियासी वासियों को पूरे जिला वासियों को या फिर जमुकुश्मीर वासियों को बहुत कम लोगों को इस प्राचीन गुफा के बारे में पता है प झाल